एक बात याद रखें कि ऐसा नहीं आपने करना कि एक नॉर्मलाइज्ड कॉलम है और एक नॉर्मलाइज्ड नहीं है, आप इन दोनों का कोरिलेशन चेक करने बैठ गए हैं। तो जब डेटा ट्रांसफॉर्म करना है एक डेटा सेट के अंदर, आप सारे न्यूमेरिक वेरिएबल्स को ट्रांसफॉर्म करते हैं, ठीक है। और उसकी वजह भी यही होती है कि सारे के सारे न्यूमेरिक वेरिएबल्स पे जब आप ट्रांसफॉर्मेशन लगाएंगे तो सभी को एक जैसा ट्रीट कर रहे हैं, ठीक है। इसकी मिसाल मैं देता हूँ। अब अगर आपकी हाइट है छः फीट और वो नॉर्मलाइज होके या स्केल होके वो हाइट आपकी आ गई है transformed height point three feet, unit वही रह रहा है लेकिन वो ट्रांसफॉर्म्ड हाइट है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपने बीच में से कुछ वैल्यूज़ को ट्रांसफॉर्म किया कुछ को नहीं किया और आप छः को तीन के साथ पॉइंट थ्री के साथ कंपेयर कर रहे हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं आपने करना। आपको पता होना चाहिए कि जब आप एक डेटा को लॉग ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं then you should know the original data as well. तो उसकी जो रिस्पॉन्सिव वैल्यूज़ हैं उनको आपने मद्देनज़र रखना है। क्यों? जब आप Machine Learning का एल्गोरिथम फाइनली लगाएंगे ना तो आपने यूज़र को नहीं कहना कि हम डेटा ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं या क्या कर रहे हैं, आपने यूज़र से इनपुट ओरिजिनल लेनी है और फिर आउटपुट भी ओरिजिनल देनी है। ये ना हो कि लॉग ट्रांसफॉर्म्ड आप आउटपुट दे रहे हो और या आप स्केल्ड आउटपुट दे रहे हो, तो यूज़र तो ख़राब हो जाएगा ना दिमाग। मिसाल आपको देता हूँ, मैं पांच पैरामीटर्स की बेस पे कहता हूँ कि पाकिस्तान में सैलरी जो है वो तीस हज़ार के करीब है। आप कर लेते हैं सैलरी के कॉलम को लॉग ट्रांसफॉर्म और वो आ जाती है two point eight three Pakistani rupee पे ट्रांसफॉर्म होके पचास हज़ार से या तीस हज़ार से टू पॉइंट एट थ्री पे आ गई। अब जब आप उस पूरे एल्गोरिथम को रन कर लेंगे, at the end you have to back transform your data, back transform, ठीक है। तो उसके लिए आप क्या करते हैं, आपको भी पता है कि इन्वर्स लेते हैं चीज़ों का। सो जब आप बैक ट्रांसफॉर्म करेंगे तो आपने दोबारा से टू पॉइंट एट थ्री को तीस हज़ार में चेंज करना है, वरना जब आप ऐप बनाएंगे आपका यूज़र परेशान होगा कि यार ये कौन सी सैलरी है मेरी two point eight three P K R. So you should know कि आपने इसको बैक ट्रांसफॉर्म करना है ताकि यूज़र को ओरिजिनल वैल्यूज़ मिले, ठीक है। सो दो चीज़ें याद रखें कि जब आप डेटा को स्केल कर रहे हैं there is nothing happening there, वही चीज़ है, स्केल छोटा हो रहा है, ठीक है। सेंटर आपका मीन में आ गया और डेटा छोटा हो गया, यानी कि श्रिंक हो गया। मैं एक मिसाल दे देता हूँ कि बड़ी सी शार्क मछली है, उसका एक छोटा सा मॉडल अगर आप बना लें और सारी डिटेल वही रखें, शार्क तो शार्क ही है ना, समझ आई बात की। और अगर आप वेल मछली की बात करें, वो बड़ी सी है, वो तो एक कमरे में आ ही नहीं सकती, तो आप क्या कर सकते हैं, उसका छोटा मॉडल तो रख सकते हैं। तो बेसिकली वही चीज़, डिटेल सारी वही, लेकिन छोटा मॉडल, आप इस पर एनालिसिस करें वही बड़े पे होगा। इसी तरीके से जब आप नॉर्मलाइज की बात करते हैं, normalise is totally different, ये ट्रांसफॉर्म भी कर देती है चीज़ों को उनकी डिस्ट्रीब्यूशन की बेस पे, ठीक है। अभी जब हम प्रोबेबिलिटी पढ़ेंगे आपको ये और भी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, राइट।